Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं measurement of inertial mass, यानी कि इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि inertial mass को किस तरीके से मेजर किया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि inertial mass क्या होता है, एक ऐसा मास जो कि इनर्शिया से रिलेट करता है। ओके, जैसे कि हमने पिछले वीडियो में ऑलरेडी देख चुके हैं स्टूडेंट्स कि inertial mass क्या होता है। सो बेसिकली एक ऐसा सब्सटेंस जो कि इनर्शिया को फॉलो करता है, सो उस सब्सटेंस का जो मास होता है वो inertial mass होता है। ओके, तो आज उस inertial mass को किस तरीके से मेजर किया जा सकता है, आज हमको वही समझना है। ओके, चलिए समझते हैं। अगर किसी एक बॉडी का हमको inertial mass मेजर करना है तो इसका मतलब यह है कि उसको मेजर करने के लिए हमको एक स्पेशल बैलेंस की जरूरत पड़ेगी। स्पेशली डिज़ाइन किया गया एक बैलेंस है जिसको हम बोलते हैं इनर्शियल बैलेंस। ओके स्टूडेंट्स, ये वो डायग्राम है, यही है एक्चुअली वो डिवाइस जिसको हम बोलते हैं इनर्शियल बैलेंस। अब इसमें इसको किस तरीके से मेजर करते हैं, क्या करते हैं, तो चलिए उसको वन बाय वन समझते हैं। यहाँ पे जो है दो लॉन्ग स्ट्रिप ली जाती है। ओके, वही लिख रहा है कि कंसिस्ट करते हैं लॉन्ग मेटलिक स्ट्रिप। ये जो स्ट्रिप है ये मेटल की बनी हुई है। ओके स्टूडेंट्स, एंड इन दोनों मेटल से जाते हुए यहाँ पे हमको एक साइड भी एक बेस मिलता है, इस साइड भी एक बेस मिलता है। ओके, यहाँ पे जो एक एंड है, एक बेस को हम फिक्स कर देते हैं ताकि वो हिले नहीं वहाँ से, तो इसलिए उसको एक एंड को जो है फिक्स किया जाता है। अब यहाँ फिक्स कैसे करेंगे, मान लेते हैं यहाँ पे एक टेबल रखी हुई थी, तो उस टेबल पे होल करके एंड सिंपली इस डिवाइस में तो होल है ही, तो वहाँ से उसको फाइनली फिक्स कर देते हैं। ओके, अब क्या करते हैं स्टूडेंट्स, मैं प्रैक्टिकली आपको समझाता हूँ कि करना क्या होता है। एग्जैक्टली हमारे पास दो बॉडीज है, समझिए, इसमें से एक बॉडी का मास जो है हमको पता है एंड एक बॉडी वो है जिसका हमको inertial mass फाइंड करना है। ओके, तो सबसे पहले क्या करते हैं स्टूडेंट्स, जिस बॉडी का मास हमको पता है उसको यहाँ पे रखेंगे एंड सिंपली क्या करेंगे, इस स्ट्रिप को पकड़ के ऐसे हिलाएंगे। जैसे हिलाएंगे तो इसमें वाइब्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा, इधर उधर हिलेगा ये। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे हम देख पाएंगे यहाँ पे कि जो मोशन हो रहा है यहाँ पे स्ट्रिप्स के बीच में वो हॉरिजॉन्टली है, और ये हमने आपको पिछली वीडियो में बता चुके कि inertial mass फाइंड करने के लिए उस बॉडी को हॉरिजॉन्टली मोशन में लाया जाता है। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि ये जो इनर्शियल बैलेंस है वो हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है, तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स जो है बिल्कुल भी अप्लाई नहीं होने वाला है। इसलिए क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई नहीं हो रहा है वहाँ पे, इस वजह से क्या होगा कि वहाँ पे ग्रेविटेशनल मास जो है वो रोल में नहीं आता है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमने क्या किया स्टूडेंट्स, एक बॉडी लिए, वो बॉडी लिए जिसका हमको मास पता था एंड सिंपली इसको क्या किया हमने, हमने इसको वाइब्रेट किए। ओके, इसको मोशन में लाया तो ये वाइब्रेट हुआ। उसके बाद हम उसका सिंपली क्या करते हैं, ऑसिलेशन टाइमिंग देखते हैं कि कितने टाइम पे कितने बार ये मोशन में आया। ओके, मान लीजिए हम यहाँ पे टेन बार ऑसिलेशन देख रहे हैं कि टेन टाइम्स वो कितने टाइम में कवर कर रहा है उसको नोट कर लेंगे। ओके, उसके टाइम को नोट कर लेंगे। इसके बाद वो हम बॉडी लेंगे जिसका हमको मास पता नहीं है, उसका हमको inertial mass फाइंड करना है, उसको यहाँ रखेंगे एंड उसको भी अगेन क्या करेंगे, ऑसिलेट करेंगे यानी कि हिलाएंगे एंड फिर वाइब्रेट होगा जब, तो उस बार हम टेन ऑसिलेशन का टाइम जो है वो नोट कर लेंगे। ओके, तो क्या किया अभी तक हमने स्टूडेंट्स एग्जैक्टली कि एक ऐसी बॉडी ली है जिसका मास नोन है, फिर एक बॉडी ली है जिसका मास अननोन है। ओके, उन दोनों के लिए हमने एक पर्टिकुलर टेन ऑसिलेशंस, ट्वेंटी ऑसिलेशंस आप जितना चाहें ले सकते हैं, कितना टाइम लगा है हमने वो टाइम नोट किए। अब बात आती है कि टाइम नोट क्यों किए, क्योंकि हम अगर किसी एक बॉडी का inertial mass फाइंड करना चाह रहे हैं तो हमको कहीं ना कहीं टाइम पीरियड ऑफ वाइब्रेशन या फिर टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन की हेल्प लेनी पड़ेगी। ओके, एंड यही इसका रूल भी है कि हमको यहाँ पे क्या मिलता है स्टूडेंट्स की टाइम पीरियड ऑफ वाइब्रेशंस या फिर टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन, जिसको हम कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, वो निकालते हैं। एंड यहाँ से एक लॉ हमको मिलता है कि कैपिटल टी जो कि टाइम पीरियड ऑफ वाइब्रेशन या फिर टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है square root of the inertial mass of the body. Okay, या हम सिंपली इसको मास ऑफ द बॉडी भी बोल सकते हैं। अब क्योंकि हमको यहाँ पे स्क्वायर रूट से डील करने में प्रॉब्लम जाती है तो हम क्या कर देंगे, स्क्वायरिंग कर देंगे दोनों साइड पे, तो ये हो जाएगा T square is directly proportional to small M. Okay, तो इस तरीके से यहाँ पे वही लिखा हुआ है स्टूडेंट्स कि किस तरीके से हमने यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं कि टाइम पीरियड ऑफ वाइब्रेशन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है to the square root of the body के मास के। ओके, इतना क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए जो हमने एक्सपेरिमेंट की उसके बेस पे किस फॉर्मूले के थ्रू हम लोग किसी भी बॉडी का inertial mass जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। सो, मान लेते हैं कि जो बॉडी है, सबसे पहली बॉडी का जो मास है वो एम वन है, सेकंड बॉडी का मास जो है वो एम टू है, I mean inertial mass या फिर आप मास बोलिए। ओके, inertial मासेज हमको पता है, तो एम वन एम टू हम मान लिए हैं कि उन दोनों बॉडीज़ का inertial mass है। एंड टी वन टी टू जो है वो time period of the vibrations या फिर टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन है उन बॉडीज़ का। उस केस में अभी हमने जो फॉर्मूला पढ़े थे कि T square is directly proportional to M, तो यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, मान लेते हैं पहली बॉडी के लिए अगर हम बात करते हैं तो पहली बॉडी के लिए फॉर्मूला हो जाएगा दैट इज टी स्क्वायर, तो हमको पता नहीं कितना टाइम लगा, तो T one square is directly proportional to M one, right. ऐसे ही हम बात कर रहे हैं कि सेकेंड वाले बॉडी के लिए क्या हो जाएगा, T two square is directly proportional to M two, यही होगा। अभी इक्वेशन वन हो गया, ये इक्वेशन टू हो गया, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा ये simply M two upon M one equal to T two square upon T one square. Okay, अब मान लेते हैं यहाँ पे एम वन वो बॉडी है जिसका inertial mass हमको पता था, जैसे कि मैंने आपको एक्सपेरिमेंट के दौरान बताया था कि हम दो बॉडी लेंगे, उसमें से एक बॉडी का inertial mass हमको पता होगा एंड सेकेंड बॉडी का inertial mass पता नहीं होगा।
ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, हम यहाँ पे मान रहे हैं कि हमको जो inertial mass पता है वो एम वन पता है, एम टू पता नहीं है। तो क्योंकि हमको एम टू पता करना है, एम वन को उधर ट्रांसपोज कर देंगे तो इन टू में हो जाएगा, तो ये सिंपली हो जाएगा M two equal to T two square upon T one square into M one, जो कि ऐसे होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आप ये देख पा रहे हैं, तो उसको एम वन को पहले लिख देंगे तो हो जाएगा M two equal to M one into T two square upon T one square. तो इस तरीके से इस नॉन inertial mass M one की हेल्प से हम अननोन inertial mass को फाइंड कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से किसी भी एक बॉडी का inertial mass किस तरीके से मेजर किया जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।